हेई गाइज आई वेलकम आल आफ यू एड मैं चैनल कंप्यूटर कोड तो आज का जो हो हमारा टॉपिक है लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कम यह आप बार किस तरह बनाते हैं और यह हमने सर्च वार एक बनाई थी हमी टैक्स फील्ट और यह बटरन हमने बनाना सखा था तो आज के लेक्चर में हम यह देखेंगे यहां पर में हमारा पटशॉप का जो पर एक्टिग वो स्टरर्ट कर लेता हूं तो एक दफह हम हमारा प्रीव्यस जो है उसको हम एक्जेःक्ई उट करके देख लेते हैं हम ने कहां तक काम किया तो इसको आग़े हम कंटिन्यव करते हैं जी तो हमारा last वाला program जो हो एक्टीकिट हो चुक है तो हम यह देख सकते हैं इस तरह हम ने last time बनाया था तो इस तरह हम यह देखें कि यह जो dog का है यह इसको हम dynamically हम किस तरह हम बना सकते हैं तो मैं simply कुछ नहीं करता सबसे पहले एक model class बनाता हूं जिसमें मेरे पास एक image जाएगी और एक text जाएगा तो देखते हम इसको किस तरह बना सकते हैं तो simply मैं लिप को close करके open करता हूं और यहां पर मैं एक track trim बनाता हूं models के नाम से तो यहां पर simply मैं create करता हूं card category category card और यह category card है और यहां पर मैं इसके class define कर देता हूं class category card spelling mistake को kindly ignore किजिएगा तो यहां पर final string और उसका नाम ले देता हूं मैं title दे देता हूं final string image URL तो इसको मैं इस तरह set कर देता हूं और आगे मैं इसका constructor set करता हूं name constructor होगा ताके मैं पता चले हम क्या चीज़ एंटर कर रहे हैं title और default में इसको दे देता हूं doc और एक यह image URL होगा तो मैं यहां पर एक default दे देता हूं image URL default image URL जो मैं देता हूं image list dot splash logo मैं यह वाला जो है ना मैं default देता हूं ठीक है तो simply इसके बाद मैं क्या करूंगा एक main के अंदर आओंगा यह जो मेरा size box वगरा मैंने totally define किया हुए और pressed here यह icons वगरा हमने set की हुए थे title तो इसको हम देखते हैं कब हमने इसको किस तरह perform करने है अच्छा जी हमारी list style थी list style के अंदर card था और यह input decoration वगरा थी इसको एक दफार close कर देता हूं तो यह text direction हमने दिए थी और यह हमारा card था और जिसके अंदर हमने title के अंदर हमने एक card बनाया हुआ था और card के अंदर को सारा कुछता हूं तो मैं क्या करता हूं इस list style को just a second एक दफार मैं close कर देता हूं करते वे extract as a flutter widget करता हूं और इसको मैं widget जो है मैं इसको name दे देता हूं category card UI ताकि हम identify कर ले हमारी model class में और इसके अंदर ठीक है तो यह यहां पर मैं extract हो चुका है तो इसके बाद मैं यहां पर main के अंदर रहूँगा और main के अंदर एक बना दूँगा component की directory बनाने के बाद मैं simple class को close करूँगा और इसको यहां से cut करूँगा और यहां पर मैं एक file बनाऊंगा category card UI और यहां पर मैं कर दूँगा import materials और यहां पर मैं यहां पर यहां पर मैं यह वाली class paste कर दूँगा तो कुछ हैरल जाय है वो strings वेगारा को इसने import करना होगा तो हम इसको import कर देते हैं और यह हमारा import हो जाते हैं तो main के अंदर इसको हम इंपोर्ट कर लेते हैं तो इसको हम एक तफ़ा होर्ट्री लोड करके देखते हैं कि अब हम किस तरह नजर आता है जी तो यह supply screen and then home screen तो इसमें कोई हमारे difference नहीं है तो let's suppose इसके अंदर मैं यहां पर मैं एक लेता हूँ list view list view और इसके अंदर मैं childrens दे देता हूँ बलके dynamically हम देखते हैं आज हम list किस तरह बना सकते हैं तो dynamically हमें list बनाने के लिए हमें जो चाहिए होगा जो इसको तरह सब्सक्वार करता हूँ list view.builder को call करता हूँ और इसको एक चाहिए होता है रिपायर होता है item builder चाहीए होता है जो इसको dynamically चीज़ों को build करें और मैं इसको hit enter करता हूँ ओके इसको कुछ item चाहिए होती है आइटम से पहले मैं यहां पर क्या करें तक टू大家都 güzeliron नो इंनलैंश क проц में है के च्टरगरी करत हैfar faster second video सजों इसना वर टो टाइब है इस व्य मैं इसोना सब्सक् intrinsself के तो मैं इसको कोपी करता है और पेस्ट करके करता हूँ यहां पर और यहां पर ठीक है तो इसको एक की चाहिए होगी तो यहां पर मैं एक दफ़ा dynamically item count यहां पर मैं कर देता हूं 5 कर देता हूं और इसके access इसको हम देखते हैं कि अब यह horizontally किस तरह move होगी हमारी list view builder इसको मैंगा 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 इस इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं कि अब मेरे पास किस तरह डिस्प्ले होता है एक दफ़र ये रिस्टार्ट हो रहे तो एक दफ़र ये रिस्टार्ट होगे तो पिर हम देखते हैं ये हमारे पास किस तरह डिस्प्ले में ओके तो हमें कुछ एरर्स देखने को मिल रह कि अब हमेरे पास क्या इश्यों आते हैं कि को के से मैं रहे हैं तो मैं इसको क्या करूगा सिंपली कर मैं रैप कर दूँगा साइजड बॉक्स के अंदर और इसको मैं हाइट दे दूँगा कि 120 की तो अभी हम देखते कि हमारा इश्यों रिजॉल हुआ या नहीं तो यह देखे हैं हमारा इश्यों जो है वो रिजॉल हो चुका है कि मैस को इससे तरह स्क्रॉल भी कर सकता हूं ठीक है तो हमें हर दाफा एक इमिज तो नहीं चाहिए होगा मैं इसकी हाइट थोड़ी सी कम कर देता हूं ह caracter हम देखते हैं हमारी है हाट हमारी नेड के मताबिक है जैनीी बिलकुल lowest थोड़ी सी कम होगी मैं 110 कर देते हूँ है तक थोड़ा से कच्छे'm険 का फिल्क तब हमारी हाइट बिल्कुल ठीक है तो मैं ये जाता हूँ कि ये बिल्कुल मूव तो हो रहा है लेकिन इसके हर दाफा इमिज यह हो तो अब हम वो किस तरह करते हैं अब हम वो देखते है तो यह stateless widget ठीक है मैं यहाँ पर एक लिस्ट लेता हूँ और यहाँ पर मैं डिफाइन करता हूँ मॉडल की कैटेगरी कार्ट ठीक है और यहाँ पर यह मेरे पास एक लिस्ट आ जाएगी सेमिकॉलर यहाँ पर मैं कुछ इमिजिस जो है मैं जल्दी से वह इंपोर्ट कर लेता हूँ और उसको सेव कर लेता हूँ ताकि उपको आगे कंटीनियूम यूज कर सके जी तो इमिजिस जो है मैंने वह इंपोर्ट कर ली है जिसमें आप देख सकते हैं कि यह इमिज है है और एक यह इमेज इन दोनों का मैं यूज करते हैं और देखते हैं कि आप हम किस से इसको काम पर कर सकते हैं तो यहां पर मुझे एक रिक्वायर होगा में यहां से इता हुआ क्योंकि यहां पे बिख्रियर गई है जिसकी वजह इस इशू आएगा इसको एक टाइटल चाहिए होगा और टाइटल यहां पर मैं दूँँगा डॉक काई सेम और यहां पर इसको में एक इमिज यॉरल चाहिए होगा तो मैं इमिज यॉरल यहां से कॉपी करके पेस्ट कर दूँगा इसको म sulph szi-zup فर-digिजिंग परप्स मैं यहां पर त्रैक्ट इसको मैं यहां पर इसको Find一樣 कर रह debates है तो मैं अपर कर तो थिक है क किया यहां परлон ॉणिए कर रहा हूं लाए इमेजेस जो है वो सेम रहने दे रहा हूँ एंड सुनेक कर देता हूं जस्ट सिंपल पर अंडरस्ट्रैडिंग तो यहां पर हमारा सब्लैश का लोगो है डॉप डॉप पी एंजी यह वह लार पाथ कॉपी करकर यहां पर प्रेज़ कर देता हूं करते हुएए यही बना दिया लेकिनन झान इस के तराम भी रबा लग करना था करेंगे ट्री यहां पर यहां पर यहां पे यह का टव् ustedes यह बना है नहीं किई पासकरने में चीज़िए भूल का थहा था string मैं स्वारिय छेस्ट शयक्राइब मैं इसको कंट्रोल डी कर लोंगा strings नहीं है string और यह image URL होगा इसको इमच यूरल चाहिए होगा image URL ठीक होगै तो यहां पर हम सबसे पेले set करूंगा this dot image URL default में इसको empty string दे दूँगा इस्टर टाइटल इस डिफालिक कुले दो विख अचौलिंगा यहां पर मुझे ऑगब यहां पर मुझे यूरल पास कर दूँगा और यहां पर ठीक है और यहां पर strings.dog की बजाए मैं यहां पर पास कर दूँगा टाइटल ओके तो यहां पर मैं आ जाता हूँ और मैं यहां पर यह बोल भी देता हूँ कि मुझे यह जो चीजे हैं वो लाजमी रिक्वाइर होंगी यह लाजमी रिक्वाइड है आफ्टर रिक्वाइड लाजमी नहीं कि आप लोगो इसको कोई डिफाल्ट वैलियू दें रिक्वाइड के बाद आप इसके यह डिफाल्ट वैलियूस जो हैं आप दोनों की इभॉफ कर सकते हैं ठीक है तो आगे मैं कंटिन्यू करता हूँ और यहां पर वो मुझे एरर दे रहा है क्यूंकि मैंने यहां पर कुछ एक तो पहले में इसको की पास करूँगा वो होगी यनिक की ओके तो दैन इसके बाद कुछ इसको एक्वाइर होगा टाइटल होगा और वो जो मैंने हमारी लिस्ट बनाई है और आइटम कौन की बजाए करूँगा तो षबर में लिस्ट को उमारी यहां पर लिस्ट करने के बाद उस इंडयक्स के अगेस्ट जो मेरे पास टाइटल है और यहां पर मुझे image URL चाहिए और सेम भाई चीज मैं repeat करूंगा list category और यहां पर मैं index dot दोंगा और यहां पर मुझे जो उसके अगेश image URL बात है मुझे वो बुल जाएगा so screens list के अंदर हमारे पास यह errors आ रहे हैं अधीन के नहीं जस्ट जस्टा सेकिंट रोके जो यहां पर कॉंट सुन्ट कर देता तो अज़्व लिए आएश्व आई रहे चाहिए इस चला गया यहां पर कॉंस्ट स्ट्रेटिक और यहां पिस को मैं फाइनल कर जिता हो तके हमारे शूठीक है हमारे शूरे रिजाल्व हो तो इसको दोबारा एक्जिक्यूट करके देखते हैं कि अब यह हमारे पास किस तरह नजर आईगा थोड़ा सा टाइम लेगा रिस्टराट होने में तो आप लोग यह देख रहे हैं तो यह हमारा काम इस तरह से तो इसके अंदर आप इसको विए मेज एक छोटी सी आगी तो इसके अंदर मार्जिन और आप एक साइस की इमिज लेंगे तो वापका इशू नहीं आएगा तो अब हम आगे देखते हैं कंटिन्यू करते हैं इमिज का वह साइस बहुत जर्दा चोटा है इसलिए उसके साथ वो इस इशू आया है अधरवाइस इशू नहीं आना था तो कि जो हमारा आज का में मोटीव है यह तो हमारे बास यह बन गया और उपर से मैं यहां पर कि इमिज को हम अपने दोवारा देखते हैं आज हम इस तरह का काड़ बनाएंगे कि वह इस तरह के काड़ में जिसमें डॉक और डॉक का वह फेश ऑपर के तरफ अब या उपर के तरफ निकलाओ तो यह दिखते हैं बहुमी यह आपकि किस तरह परफॉर्म करते हैं रहा मे ले लीए ओर कंटेंटेंनर ले ले लेते हैं था कि हमारे टाइडग क्लर …… सकते हैं करें कंटेंडर और इसको मैं कलर देपने अड़ दे। चुन्ट कर देता हूं और और चिल्टरन में इसको दे देता हूं अ neste और चिल्टरन्स होते हैं ठीक है तो इसकी मैं हाइड दे देता हूं इसकी हाइड होगी कुछ लाइक साम्टिंग इसकी हाइड मैं दे दे देता हूं 150 ओके तो यहां पर भी मैं एक दफ़ टेक्स्ट ही पास करके देखता हूं इसको text abc मैं दे देता हूं और execute करके देखते हैं कि यह हमारा किस तरह visible होते हैं कि ओके तो इसकी विर्थ हमें pre-define करने पड़ेगी और विर्थ के लिए इसकी विर्थ मीडिया क्यूरी डॉट और और बिल्ट कॉंटेक्स डॉट साइज और यहां पर मैं डॉट विर्थ जो है मैं विट्थ डिवाडी बाइब वान पॉइंट फाइव का देता हूं का और अब मैं इसको होर्ण वोड्ट करता ओक तो यह हमारा काम हो कर के है ओके तॉसके अंदर चिल्डरन और चिल्डरन भेसित रैक ली यूज़ करेंगे छिल्डरन और चिल्डरन के अंदर हम एपलेंगे कि ए अरशट न साना वट कर्त कैट तो यह वाला क्लर मैं इसका हटा के यहां पर शॉरी यहां से नहीं कर और यहां पर मैं इसका कलर दे दूँँए कलर स्टॉट ब्लू एक्सेंट देते हैं और देखते हैं कि अभी यह मारे पास किस तरह की दिपलोगा होके कि अब्लि कर सकते हैं यहां पर इक्लिक दोंसा सिंचा के फिस ऐ anyway और चाइल्ड रिकिवायर होता है और यहां पर एक चाल को कॉल कर लेता हूं और चाइल्ड के अदर मे पास क्या होगा कुछ text होगा card card के अंदर child child के अंदर मेरे पास list आई list आई होगी तो इसको मैं आगे कुछ एक title दे देता हूँ बलके हम card के अंदर child में list आई नहीं लेंगे लिस्टाइल लिमिटिट कर देगी हमें list आई की बजाए मैं यहां पे ले लेता हूँ एक रो ले लेता हूँ रो लेने की भी मुझे जबरत नहीं है मैं सिंपल यहां पे कॉलम ले लूँगा ओके कॉलम के अंदर children और children के अंदर text हमाना है talks ओके सो अब हम देखते हैं कि यह हमारा कहां पे लिखा हूँ आता है इसको मैं hot reload करता हूँ कि अंदर इसको मैंने color नहीं दिया color start अंदर आता है कि यहांना डॉप लिखा हूँ आगे तो अब हम इसकी कुछ पैडिंग वगारा देंगे और सारा margin वगारा सेट करेंगे हम ने इसको क्योंके position नहीं दी तो हम इसकी position पहले सबसे पहले set करते हैं टॉप से इसको तो यहां पर पूजिशन है और पूजिशन के इंदर नौ सिजिशन जी यहां पर विर्थ हाए टॉप से इसकी विर्थ कितनी होगी पूजिशन की विडियो के लिए टॉप से अपने कितना लेना है 60 अभी हम देखते हैं का भी हमारे पास किस तरह विजिबल होगा आपके तो बिर्थ से इसकी में बिर्थ भी डिफाइन कर देता है तो हाइट मेडिया के लिए आफ बिल्ड कॉंटेक्स टॉप साइफ टॉप हाय जितनी हमने इसको बाइ डिफाल्ट गिवन है उतनी ही हम देख देख लेते हैं आपके तो यह हमारा को डाव यह हमारा है सिक्स्टी मैंने टॉप दिया है लेकिन इसको ठीक है मैं आपको अड़न्टिफै करवाने के लिए यहां मैं कुछ क्लर स्टॉट ग्रीन ताकि हम हमारे लिए हार एक चीज इजी लिए अड़न्टिफाय हो जाए बिल्कुल यह मारा स्टैक है स्टैक में यह हमारे पास एक बड़ी वीड़ थै और विट्स के अंदर हमने क्या किया हुए एक एक सेंटर है एक हमने कॉलम लिया है कॉलम को मैं इसको मैं कर देता हूं क्रॉस एक्सिस अलाइन्मेंट डॉट स्टार्ट ताकि यह जो भी एक्स लिखे हो हमारा स्टार्ट में और इसको हम अपनी मर्जी से सेट कर ठीक है है ओके तो यह मैं इसकी एक रफा विट से मैं और हाइट जो है वो में रिमूव कर देता हूं कि अब देखते हैं हमारा यह किस तरह ठीक है तुसमें सिरफ उस कार्ड के जो हमने टेक्स लिखा उतना उतना अरिया बाकी के अरिया को इसने नहीं चेड़ा तो हमें यह चीज नहीं चाहिए हमने इसको एक अच्छे तरीके से प्रफॉर्म करना तो मैं क्या करता हूं सॉरी यहां पर स्लेक्ट करता हूं कंट्रोल दी और इसकी में विर्थ और हाइट जितनी है मैं इसकी इतनी डिफाइन कर देता हूं तो इसके बाद हम देखते कि यह अब हमारा किस तरह ठीक है यह नीचे इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने इसको टॉप 60 किया हुआ है मैं इसको टॉप 60 नहीं करता है मैं इसको जीरो करता हूं एक दफा सारा कुछ तो अब हम देखते हैं तो यह हमारे इस तरह नजर आ रहे है ठीक है तो अब मैं इस कार्ड को थोड़े से मार्जन पैडिंग दूगा पुजीशन टै यहां पर मैं कुछ चीज के अर्गुमेंट होंगे अलाइनमेंट पुजीशन पैडिंग और इस निट अर्ग कुछ और राइट से बोल देता हूं तो अब हम देखते हैं कि अब यह हमारा कार्ड इस तरह फिजिवल होते हैं तो रउट इस इकल डीगोल डॉनल में इस इकल डॉनल इसना जूह है कि तो हमें यह कुछ हैरर्स दे रहे हाइग ट्रॉट को बहुत है और उब भी तो आप इसको तरह करें तो यहां पर हम इसको हम इने लेट सेंटर में करना है तो मैं यहां पर इसको भी Cross Axis, Where is the Column, और यहां पर मैं इसको Main, Main Axis Alignment.Center और यहां पर मैं इसको Wrap कर देता हूँ, तो अब हम देखते कि अब हमारा किस तरह विजिबल लोग है, तो यह अब हमारा क्या बिल्कुल सेंटर में आगे, लेकिन जो हम बिल्कुल सेंटर में नहीं चाहते हैं, इसको मैं Remove कर देता हूँ, तो Remove करने के बाद इसको मैं दोबार हो और रिलोड करता हूँ, ठीक है, तो यह मारा बिल्कुल सेंटर में आगे, लेकिन एक साइट से आगे, तो इसको हम क्या करेंगे, इससे पहले मैं इसको मैं पैडिंग के अंदर रैप कर दूँगा, और मैं Only कर दूँगा, और Only करने के बाद मैं Left Size इसको मार्जिन दे दूँगा, 20 का, ताकि यह more clearly, जी, तो यह हमारा बिल्कुल Left Side पे आगे, ओके, तो यह तो हमारा बिल्कुल Left Side पे आगे, और Left Side पे आने के बाद, अब मैं इसको क्या करूँगा, ठीक है, इसके Bottom में भी अब हम कुछ लिखना चाहते हैं, तो लिख सकते हैं, लेकिन मैं यह ज़रूरत नहीं है, SH, तो मैं इसको Ctrl D कर ल करता हूं और देखता हूं, ठीक है, यह दोनों उपर नीचे, आप यहां पर अपने मर्दी से कस्टम कोई भी विजट जो है, आप वो रख सकते हैं, ओके, तो हमारा एक पोजिशन का काम जो है, वो सैट हो गए, तो अब हम इसके अंदर देखते हैं, कि अब हम अपने दू ध्त वगएरा से में इसको रिमूव करता हूं, और इसकी में विजट थोड़ी सी चोटी करता हूं, ताकि ये हमारा अच्छे तरीके से परफ आफॉर्म होज़े, अज़स्ट ऑ कि इसको होड रिलोड करता हूं, ओके, तो ये इमेजीन वह विजट वगएरा आगी, इसकी आगे हम इसको continue करते हैं just a second sorry यहां से कुछ इशुआ रहाए थिंग ओके अब मैं देखता हो अभी है मेरा किस तरह विजिबल लगते हैं ठीक है तो यह इस तरह कुछ विजिबल है और यह पैडिंग लेफ्ट है और यहां पर मैं पैडिंग इसके बाद हमें क्या करना है एक इमेजड डिस्प्ले करवानी जो बिलकुल इसके और पोजिटो तो उसके लिए अब हम क्या करें परफॉर्म करेंगे यह हम देखते हैं इसके अपोजिट इमेज के लिए यहां पर मैं सिंपली पहले इसको कुलूंगा क्लोस जस्ट यह कॉलम बगारा था इसके अंदर अब के तो यह कार्ड था अजस्ट आ सेकिंड कार्ड कॉलम के अंदर एक क्या होती है एक कार्ड के अंदर मल्टिपल कॉलम्स और रोज हो सकते हैं ठीक है मैं इस कॉलम को अजस्ट कॉलम को अपर रहने देता हूं ठीक है फर्स्ट यह यह तो दैन इसके बाद मैं रो सबसे पहले हैं मैं यहां पे एक रो डिफाइन करूंगा यहां पे नहीं यह एक रो गी ठीक है और एक रो क्योंकि यह रो है और यह सारा कुछ ठीक है इसको मैं रैप कर दूंगा एक रो के अंदर ठाँर यह हमारा कॉलों माला सेशन क्लोज हो जाएघा और यह हमारे रोव बाली सेशन यहां पे आ जा जाएगा ठीक है और एक तो हमारे आप पास भर हम थीजरे खांगा और इस यह बार ब्सक्राइग में इसके नीचे अब हम क्या करेंगेach container use करेंगे container और container के अंदर में decoration box decoration और इसको चाहिए होगा एक image और image क्या चाहिए होगा image just a second decoration decoration image decoration image और यहां पर मैं एक image define कर दोंगा एक स्थिमिच और यहां पर मैं एक simply dog जो है नोपर strings के अंदर मैं यहां पर किसी भी assets.vng कर देता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ cost और यहां पर विट्स की बजाएब मैं इसको कर देता हूँ box constraint.expandit और यहां पर मैं इसकी width दे देता हूँ 60 by 60 के एक रफ़ा दे के देखते हैं और height 60 by 60 तो इसको मैं hot reload करता हूँ और देखते हैं यह हमारा साथ में यह देखें डॉकी में जा ठीक है okay dog की में तो आगी लेकिन यह बहुत चोटा था dog है मैं यह dog बहुत ज्यादा बढ़ा चाहिए तो इस काम के लिए मैं क्या करता हूँ 100 by 100 करते हैं यहां पिसे निकॉलन और इसको में एक दफार कॉंट सेट करते हूँ अभी भी छोटता है मैं इसको 200 करता हूँ 200 वाई 200 ओके तो यह से बाहर तो जा रहा है लेकिन साथ में मैं कुछ issues भी दे रहा है ठीक है ओके तो यह जो मारी position है मैं इसको top से देता हूँ just a second top से मैं इसको कर देता हूँ 10 top से 10 दे के देखते हैं okay ठीक है तो just a second okay okay I do something wrong I think I have closed this और इसको मैंने कट किया rows को किया remove ठीक है तो यह मेरी कॉलम है कॉलम में यहां पर मैंने क्या किया इसको भी कर दिया remove ठीक है मैं इसको भी देखता हूँ अप मेरे यह किस तरह visible है ठीक है यहां पर हमाना डॉक्स वगरा लिखा हूँ ठीक है okay तो एक तो मेरे यह position है और secondly मैं यहां पर एक और position प्लूंगा ठीक है और इसके नदर इसको एक चाहिए और चाहिए और चाएल में इसको में एक दफा container दे रहा हूँ और container को में बाद में चेंज कर दूंगा और यहां पर मैं इसको कलर दे रहा हूँ कलर स्टॉर्ट ब्ल्यू ठीक हो गया तो यह है और इसके बाद मैं इसको क्या करता हूँ अजस्ट रसेकिंड के कंट्रीनर और यहां पर मैं इसको एक चाइल्ड दे देता हूँ और चाइल्ड गंदर में वही सेम चीज़ परफॉर्म करता हूँ और मैं देखता हूँ अब में यह मुझे किस तरह नजर आता है और तो यह काफी माशाला से बढ़ा है तो इसको अब मुझे करते हैं इसको मैं कलर प्लूड रमूव कर देता हूँ ताकि मुझे ज्यादा क्लियरली हूँ उसको पता चले कि मैं क्या काम कर रहा हूँ तो इसको मैं जरा दूसरी साइड पर रैप करता हूँ तो यहां पर यह पूजिशन रहा है और इसको मैं लेफ्ट कर देता हूँ जिरो तो यह आटोमेटिकली होफुली दूसरी साइड पर चला जाएगा सॉरी यह लेफ्ट साइड से नहीं हो रहा इसको मैं करता हूँ राइट जीरो तो यह आप लोग देखने हैं यह बिल्कुल तो अब इसको डॉक को जरा पहले जरा सा चोटा करते हैं कि इसको मैं विट्ट हंडर्ड भाई हंडर्ड करके देखते हूं कि इसके उताफिक सेट हूँ जी बिल्कुल ठीक हो गया ओके तो हमारा डॉग आ गया यहां पर एक और में और इसको पीविट यह आगी राइट इसको जीरो मिल गया है राइट जीरो नहीं इसको राइट स इसको सिर्फ डेस्ट एंच यह लेफ साइड बेहोई ना ठीक है और टॉप से मैं इसको देखता हूँ तॉप से मैं इसको बोलता हूँ कि नहीं भाई आप टॉप से भी जरा सा टैन ले लो लेकिन मेरबानी करें तो यह हमारा यहां पर डॉप सैट हो गया अब मैं इसको सै यह बैकराउंड वगएरा कलर चेंज करता हूँ कि यह सारा कुछ स्टैक है स्टैक अंदर यह पूजिशन्स के अंदर जस्ट रसे किंग्ट कर देता हूँ करने के बाद करता है इसको होड रिलोड ठीक है तो अब हमने क्या करना है यहां पे एक बांडरी बनानी जिसमें य हो looks about язы and ecology कार्णोंको और इस ईसको मैं रख करता हूँ एकड़कार कार्ण के अंदर देखते उ जूटर वारा काम होता है या नहीं देखते हैं कि तो यह नहीं इस तरह परफॉर्म नहीं होगा देखते हैं इसका मेरे बास्ते है क्या सिलूशन है इसको आप सिलूशन निकालने के कोशिश करते हैं इसको आप सब्सक्राइब करें इसको हम रफ करेंगे कार्ड के अंदर काट के अंदर रैप करने के बाद इसको हम एक दफ़ा होट रिलोड करते हैं और जैक्ते हैं कि यह बिल्कुल यह मारे एक कार्ड नमा की हमें शेप मिल गी लेकिन हमें यह कार्ड जो है ना इसका साइज तो बगारा डिफाइन करना पड़ेगा और इसकी विर्ट तो यहां प आफ बिल्ड कॉंटेक्स्ट डॉट साइज डॉट विर्ट और इसकी हाइट पर मुझे सेम एजिट रैसी चाहिए तो इसकी हाइट जो है वो भी मैं बिल्कुल इसी तरह सेम एजिट डिफाइन कर देता हूं डॉट हाइट ठीक है तो अब हम देखते का यह मारा फुरा किस इस तरह की इशूस को हम यह रिमूव करके जिस्टा सेकिंड मैं टॉप से देता हूं 10 तॉप से मैं देता हूं 30 बॉटम से मैं नहीं देता हूं लेफ्ट से मैं देता हूं 10 एंड राइट से मैं देता हूं 10 तो अब हम देखते का यह मारा कार्ड किस तरह विजिबल होता है तो यह हमारा कार्ड विजिबल है, तो इस कार्ड को अब हम थोड़ा सा बढ़ा करते हैं जी बिल्कुल ठीक है, यह 30 हमारा कार्ड, इसको मैं कलर देता हूं, बैक्राउंड कलर कलर स्टॉर्ट क्रीन, ताकि यह हमारे लिए अधिफाय हो जाए, और अमेरिक चीज सारी यहां पर मैं कलर, इसको होड रिलोड करता हूं, देखते हैं, अभी यह किस तरह वाजिबल लगता है, जी बिल्कुल ठीक है, अभी यह ग्रीन है, तो यह कार्ड को मैं बॉटम 30 नहीं, मैं बॉटम से देता हूं, 40 करके देखता हूं बॉटम 10, ठीक है, तो यह आप देख सकते हैं कि यह हमारा डॉग जो है, बिल्कुल इसका वो जो हैड है, वो बिल्कुल बाहर रहा चुका है, तो बॉटम 10 से भी बजाए, मैं इसको 5 कर देता हूं, ताकि यह थोड़ा सा और विजिवल हो जाए, जी, तो यह और इसको करनी करनी, तो मैं सिंपली यहां से टॉप 10 के बजाए, मैं यहां पर कर देता हूं, इसकी 20 कर दूँगा पोजिशन, नीचे बाले जो हमने स्टैक अंदर यूज की है, यह देखें, डॉग हमारा थोड़ा सा नीचे आगे, उसका जितना सा हलका सा हैड बाहरा तो हमने इसक हम किस तरह एक स्टैक को यूज करते हैं, और स्टैक के अंदर चीजों को हम किस तरह हम यूज कर सकते हैं, तो यहां पर हम देखते हैं, लिख देखते हैं, लिख देखते हैं, लिख देखते हैं, और कुछ टॉट लगा देता हूं, और अब हम देखते हैं, किस तरह हम क्वार लाइट को साथ हम योग करते हैं कोई भी हमारा जो लाइट परावजाथ मुल एक हम एक हमुर कर सकते हैं हम descrição की अरब कर लंडर सेखिया नोग हमारे का वहला कर दो का घा में हम यहां पर ऑब कर लिंग कर लिए नरी साइस थोड़ा सा बढ़ा करता हूँ थो सब्यों मैं इसको 12020 करते थो तो हम वह कर सकते हैं कि इसको में होट रिलोड तो कि तो यह इस तरह मारत आग का सोड़ा साइस न। ऑप हो जाते हो कि तो इसको मैं टॉप और लेफ्ट से मैंस को जीरो कर देता हूं और तोव फिसतीन दे तो यह सिरा यह जो हमां कोई भी अपना अधिजइन और कोई भी इस तरह की चीज़ जो है हम वाया स्टैक हम अचीव कर सकते हैं तो में नेक्स लेक्चर में इन पूरे देखें के हम किस तरह बना सकते हैं तो बना시면 नेक्स लेक्चर में नेक्स को में हम गला प्रित बनना इस पहुत स्क्केंगे यहां पर आप देखें इमिज में यह कार्ड का size थोड़ा सा बढ़ा है और हमारे वाले कार्ड का size थोड़ा सा चोटा है तो हम कार्ड का size भी थोड़ा सा बड़ा कर सकते यहां पर Hide. वने वान फिफ्टी डिती, कंटेНर की यहां पर मैंज कर देता हूं 200 200 करने के बाद यह देख लें हमारे कार्ड का साइज जो है वो बढ़ा हो चुका है तो अब हम इसको अपनी मर्जी के नीड के मताबिक क्या कर लेंगे अरजस्ट कर सकते हैं जिसमें हमारे पास डॉक की इमिजीज हैं डॉक की इमिज हैं वो किस तरह सेट करेंगे और यह सब चीज़ें हम अपनी मर्जी या हम अपनी नीड के मताबिक जो है वो हम सेट कर सकते हैं तो यहां पर 200 के बजाए में इसको 180 कर देता हूं ताकि थोड़ा सा बढ़ा हो ज्यादा बढ़ा ना हो और यह हमारा डिजाइन जो है वारी नीड के मताबिक उस तरह अच्छा लगे ठीक है तो यहां पर मैं डॉक को थोड़ा सा नीचे की जानी मूव करना चाहूंगा और तो थोड़ा सा नीचे की जानीब टॉप से मैं इसको 20 दे देता हूं ताकि मेरा डॉग जो है वा थोड़ा सा नीचे की जानी मूव हो जाए just a second तो ये dog मेरा थोड़ा से नीचे की जानब तो मुव हो गया है लेकिन ये card थोड़ा सामसे बढ़ा हो गये तो इसको card को मैं अभी 150 ही रहने देता हूं ये 170 कर देते हैं ताकि ये दिखने में थोड़ा साच है ठीक है यहां पर card मारा ठीक है और यहां पर मैं dog नीचे यहां पर बिल्कुल एक्षा लग रहे हैं अच्छी लुक दे रहा हमें यह काड तो नेक्स लेक्शन में देखें कि हम इसको डैनेमिकली किस तरह बम जिनरेट कर सकते हैं तो थैंक्स फार वाचिंग अपना ख्यार रखिएगा अलाफिज और जिन परसंस ने सब्सक्राइब नहीं किया कानली सब्सक्राइब कर दें और अगर कुछ इंप्रूवमेंट की नीड है तो कानली मुझे कॉमेट सेशन में लाजमी बताईएगा अपना ख्यार रखिएगा लाफिस